आमतौर पर ये कहावत आपने खूब सुनी होगी कि आधे अधूरे मन से किए काम कोई रिजल्ट नहीं लाते, लेकिन ये हमेशा ऐसा नहीं होता है। आप सोचिए कोई इंसान आठ बजे सुबह उठता हो और ठंडी के मौसम में उसने अचानक से फैसला किया कि सुबह पाँच बजे उठ के मैं दौड़ने जाऊंगा। तीन चार दिन दौड़ने के बाद में उसकी साइकोलॉजिकल कंडीशन क्या होगी, इसको ज़रा महसूस करिए। उसके पैरों में दर्द भी है, ठंडी भी बहुत ज़्यादा है और बाहर जाने की उसकी इच्छा बिल्कुल नहीं है, लेकिन तब भी किसी तरह अपने आप को कहता है कि चलो ठीक है आज घूम के आते हैं। और कमाल की बात है वो आज फिर निकला है। आधे अधूरे मन से ही काम किए आते हैं कई बार। कई बार पढ़ने की इच्छा बिल्कुल नहीं होती है और तब भी आपको ये कहना होता है अपने आप से कि चलो ठीक है, ज़्यादा नहीं, जो सबसे इजी पोर्शन है उसी को आज पढ़ लेते हैं, तो एटलीस्ट दिन जो है इसमें ये रहेगा कि कुछ वैल्यू हमने एडिशन किया है। इस तरह से अपने आप को कहते हैं ना मूविंग रखना होता है, कीप मूविंग फॉरवर्ड रखना होता है और उसके बाद धीरे धीरे रिजल्ट निकलने शुरू हो जाते हैं। और वैसे भी कहते हैं सिविल सर्विस तैयारी में आपको मैराथन दौड़ना होता है, तो इसमें जो है आपको कितना मोटिवेशन आपके अंदर है वो बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं डालता, बल्कि आप अपने अंदर हैबिट्स तैयार करते हैं, आदतें तैयार करते हैं और वो आदतें जब लंबे समय तक की जाती हैं तो वो आपके रिजल्ट में बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन लेके आती हैं। इसलिए बहुत ज़्यादा मन की चिंता मत करिए कि मन आधा अधूरा है कि पूरा है। आप अपने अंदर आदतें लाने का प्रयास करिए, आधे अधूरे मन से भी काम करिए, लेकिन काम को करिए, मेहनत करिए और धीरे धीरे रिजल्ट आना शुरू हो जाता है।